नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Facebook page RNS education news पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीएचओ भर्ती का जो हाई कोर्ट का आप आप जो अपडेट है, जो फैसला है उसके बारे में। ऑफिशियल अपडेट है, हाई कोर्ट के ऑर्डर की कॉपी मेरे पास है, उसको दिखा रहा हूँ आप लोगों को। और देखिएगा हाई कोर्ट ने अपने ऑर्डर्स में क्या लिखा है। और सीएचओ भर्ती जो दो अठहत्तर सौ दस पदों के लिए 2020 में निकाली गई थी, 10 नवंबर को पेपर आयोजित हुआ 2020 में, 16 जनवरी 2021 को दोस्तों इसका फाइनल रिजल्ट आया था। उसके बाद दोस्तों फाइनल रिजल्ट के बाद इसका वेरिफिकेशन 10 फरवरी 2021 को कंप्लीट हो चुकी हैं। तीसरा जो इसमें अपडेट आया था वो 26 फरवरी को, 26 फरवरी 2021 को प्रतिशत यानी कि जो कट ऑफ मार्क्स थे वो यहाँ पर जारी कर दिए गए थे प्रोविजनल सूची के। और दोस्तों अब इसके बाद इन्होंने एक ग्रीवेंस पोर्टल चालू किया। उससे पहले इन्होंने एक लिस्ट जारी करी कि भाई जो ईडब्ल्यूएस है, जो ओबीसी क्रीमी लेयर हैं, स्पोर्ट्स के हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, विडो है, डाइवोर्स है, तमाम जो कैटेगरी 10 से 12 प्रकार की कैटेगरी इन्होंने जारी की थी कि ये रोल नंबर हैं, इनको इन कैटेगरियों से आउट किया जाता है। और फिर इन्होंने ग्रीवेंस पोर्टल चालू किया, आपत्ति की कि आपको आपत्ति दर्ज करने का मौका दिया जाता है। आपत्ति दर्ज करने की लास्ट डेट थी 15 मार्च 2021। तो 15 मार्च तक जिन्होंने आपत्ति लगा दी। उसके बाद यहाँ पर एनएचएम ने क्या किया कि 23 तारीख को रिजल्ट जारी करने की, जो 23 मार्च, आगामी जो 23 मार्च, इसको रिजल्ट जारी करने की तैयारी कर ली थी, ऐसा इन्होंने कोर्ट में कहा है। आगे दिखाऊंगा मैं आप लोगों को ये सारी बातें। तो दोस्तों इसी को लेकर के जो अभ्यर्थी आउट किए गए थे, इतिहास की पहली ऐसी भर्ती जिसमें जो सर्टिफिकेट थे 26 सितंबर 2020 के बाद जिन्होंने जमा कराया उनके लिए ये आफतें खड़ी कर दी, मुश्किलें खड़ी कर दी कि आपने आपका जो सर्टिफिकेट था 26 नौ से पहले का होना चाहिए। कुछ जगह पे 8-10 जगह पे इसके वेरिफिकेशन हुए थे, कुछ जगह पे मान्य किया गया, कुछ जगह पे मान्य करने के बाद भी जब आपत्तियों वाली लिस्ट आई कि इतने अभ्यर्थी यहाँ पर आउट किए गए कैटेगरी से, उसमें उन बच्चों का भी नाम था, तो आखिर वो क्या करेंगे? तो ये गए हाई कोर्ट। और ये जो मामला है जो पूजा माथुर का है, इनकी रिट संख्या है इकतीस दस ओब्लिक दो हज़ार इक्कीस, वो जोधपुर से रिलेटेड हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कैंडिडेट हैं और इनको जनरल कैटेगरी में मान लिया गया, इनके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को मान्य यहाँ पर नहीं किया। तो दोस्तों इसी को लेकर के ये रिट जो पिटीशन है, जो याचिका है, वो दायर हुई और इस पर एसपी जो शर्मा जज साहब हैं उन्होंने आदेश दिया और उस आदेश में क्या लिखा है वो आप लोग देखिएगा। तो ये ऑफिशियल जो अपडेट है, जो कोर्ट का जो आदेश है वो आप देख पा रहे हैं आप लोगों के मोबाइल स्क्रीन पर। और इसमें देखिए Pooja Mathur versus state of Rajasthan, additional director administration department of medical and health services Rajasthan. ठीक है, इनकी जो एडवोकेट थी, पूजा माथुर की जो एडवोकेट थी, पिटिशनर एडवोकेट थी, वो थी कोमल कुमारी गिरी, यानी कोमल जी शेखावत, बहुत बढ़िया अधिवक्ता हैं, ये इनकी एडवोकेट थी। ठीक है, अब इसमें देखिए 19 तारीख को इनका फैसला आया था, 19 मार्च को। ठीक है, तो इन इसमें क्या कहा गया है, ये अंग्रेजी में लिखा गया पूरा का पूरा, तो मैं आपको इसकी बातें समझा देता हूँ। इसमें ये कहा गया है कि जो पिटिशनर थे यानी याचिकाकर्ता थी, उन्होंने ऑलरेडी सबमिट कर दिया था जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है, बट जो डिपार्टमेंट है एनएचएम है, उसने इसे कंसीडर नहीं किया, यानी कि उसे मान्य नहीं किया। उसके बाद इसमें क्या लिखा है कि इन्होंने जो ग्रीवेंस पोर्टल है वो भी यहाँ पे चालू किया, बट उसके जो फंक्शन है वो प्रॉपर से काम नहीं कर पाए, वहाँ पर भी इनकी आपत्ति ठीक से दर्ज नहीं हो पाई, ऐसा इन्होंने अपनी याचिका में कहा। ठीक है, और इश्यू नोटिस यहाँ पर फिर जब सब कुछ इनको देखने के बाद इनका जो है 26/3/2021 यानी कि 26 मार्च तक राजस्थान हाईकोर्ट ने जो रिजल्ट है उस पर जारी करने पर रोक लगा दी है। स्टे एप्लीकेशन की उन्होंने मांग की थी, इनका कहना था कि अगर रिजल्ट जारी हो जाता है तो सारी सीटें भर जाएंगी, फिर हमारे मतलब का कुछ नहीं बचेगा, इसलिए कोर्ट ने इनकी, इनकी जो स्टे एप्लीकेशन थी उसे स्वीकार किया और यहाँ पर 26 मार्च तक रिजल्ट जारी करने पर रोक लगा दी। आगे भी आप लोग पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पर, और उससे कोर्ट ने ये कहा है कि इनको कंसिडर किया जाए ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर ही, ये लाइन आप पढ़ सकते हैं, मैंने अंडरलाइन इसको कर दिया है। और एक और चीज़ यहाँ पे लिखी गई है दोस्तों, जो आपको 23 मार्च को जो रिजल्ट जारी होना था उसके बारे में, it is inform that there are several cases coming up in the court. इसमें ये कहा गया है, ये सूचित किया जाता है कि बहुत सारे केसेज कोर्ट में आ रहे हैं, मोर देन यानी कि 100 से अधिक petitions have already been filed, कि 100 से ज़्यादा जो याचिकाएं हैं वो अब तक लग चुकी हैं, जो लंबित हैं। It is also informed that the respondents are going to declare the result on 23 March 21 21, यानी कि इन्होंने ये कहा है कि जो रेस्पोंडेंट, यानी कि रेस्पोंडेंट का मतलब है यहाँ पे एनएचएम से, कि एनएचएम 23 तारीख को रिजल्ट जारी करने वाला है और अब तक 100 से अधिक याचिकाएं कोर्ट में आ चुकी हैं, इसलिए कोर्ट ने क्या किया कि इनके जो एप्लीकेशन था, इनकी जो याचिका थी, उस पर कोर्ट ने रिजल्ट जारी करने पर रोक लगा दी है। Not to declare the result of CHO till further order of this court, कि इस ओ, ओ, कोर्ट के यानी कि राजस्थान हाई कोर्ट के आदेश से पहले सीएचओ का जो रिजल्ट है वो जारी नहीं किया जाए। अब इसमें क्या होगा दोस्तों, 26/3/2021 यानी कि 26 मार्च तक जो आपका रिजल्ट है वो यहाँ पर जारी नहीं होगा। 26 तारीख को दोबारा इस केस की सुनवाई होगी। अगर इसमें आगामी डेट मान लीजिए बैड लक की वजह से मिल जाती है तो आगे 26 मार्च के आगे भी जो हियरिंग है वो जा सकती है। 26 तारीख को दोबारा से कोर्ट इस चीज़ को सुनेगा, इसमें एनएचएम अपना पक्ष रखेगा क्योंकि इश्यू नोटिस यहाँ पे हुए हैं, कारण बताओ नोटिस हुए हैं। अब उनके व्यू को देखने के बाद कोर्ट पर इस पर 26 मार्च को कुछ डिसीजन देगा। अगर उस दिन डिसीजन नहीं हो पाता तो आगे भी ये चीज़ें जा सकती हैं। तो ये जो ऑफिशियल जो कोर्ट का ऑर्डर है राजस्थान हाई कोर्ट का, वो मैंने आप लोगों को दिखाया है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जानकारी थी आप लोगों के लिए। वीडियो को लाइक करी, करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और 100 से अधिक याचिकाएं अभी भी लंबित हैं। ऐसी पहली भर्ती जिसमें काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के साथ ये इस तरीके की एनएचएम विभाग ने गलती की है। आप लोग चाहे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कुछ भी करिए या ना करिए, लेकिन सच्चाई ये है कि यहाँ पर एनएचएम ने गलत किया है। और जब किसी के साथ गलत होता है तो उनके पास लास्ट जो ऑप्शन है वो कोर्ट का ही बचता है। और इसी वजह से भर्तियाँ उलझती हैं, विभाग की गलती है यहाँ पे, और उसी की वजह से ये भर्तियाँ हैं जो यहाँ पर उलझने लगी हैं। तो एनएचएम का क्या रुख रहेगा 26 मार्च को, वो भी हम आपको बताएंगे। इसलिए हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें, फेसबुक पेज को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ, और दोस्तों यूट्यूब पर भी हमें फॉलो करें। और ये जो कोर्ट का ऑर्डर अगर आप चाहते हैं देखना तो ये दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। ये जो, जो पीडीएफ मैं देख करके आपको बता रहा हूँ वो आपको मिल जाएगा। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।